इस संविधान में वो शक्ति है, इस संविधान में वो क्षमता है कि बदलते समय के साथ साथ बदल कर भी अपना अस्तित्व, अपने मूल्य, अपना चारित्र जैसे के वैसे कायम रखने की क्षमता इस संविधान में संविधान में संशोधन का अधिकार दिया हुआ है। फिर भी हम बुनियादी ढांचे में परिवर्तन नहीं कर सकते, संशोधन नहीं कर सकते। यह बात हमें स्वीकार नहीं है, इस बात को हम स्वीकार नहीं करते। बदलते समय के साथ साथ, बदलते समयों की, समय की आवश्यकताओं के साथ साथ बदलने की क्षमता इस संविधान में है, परंतु अपना मूल चरित्र न खोते हुए यह संविधान में यह क्षमता है। हम पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था है, अच्छी बात है, तीसरी भी बन जाएँगे, अच्छी बात है, परंतु बड़े ही हर्षोल्लास की बात नहीं है, क्योंकि आज भी हम, मतलब हमारा भारत देश दुनिया का सबसे गरीब देश है। संसद ने, संविधान ने संविधान में संशोधन का अधिकार दिया, फिर भी बेसिक स्ट्रक्चर की बात करते हो जो सर्वोच्च न्यायालय का लाया हुआ सिद्धांत है। हम इसको क्यों माने, इसको बदलना चाहिए, परंतु संविधान इसको बदलने की अनुमति नहीं देती। ठीक है, बात समझ में आ गई। बुनियादी ढांचा मोदी जी बदलना चाहते हैं, आरएसएस बदलना चाहती है, किरण रिजिजू बदलना चाहते हैं, उपराष्ट्रपति बदलना, देवराय भी बदलना चाहते हैं, बदल नहीं सकते क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय ने तेरह न्यायाधीशों के संविधान पीठ द्वारा उन्नीस सौ तिहत्तर में बुनियादी ढांचे का सिद्धांत प्रस्तावित कर कर यह लिख दिया है कि इस ढांचे में परिवर्तन का संसद को कोई भी अधिकार नहीं। आगे चल पर इस पर हम बात करेंगे, क्योंकि सब लोगों ने, भारत के सब लोगों ने जो संविधान को बचाना चाहते हैं, जो संविधान के प्रति अपनी निष्ठा व्यक्त करते हैं, जो भारतीय है, जो भारतीय है वो संविधान के प्रति निष्ठावान है, वो कभी संविधान बदलने की बात नहीं करेगा, वो कभी संविधान बदलने की, संविधान का बुनियादी ढांचा बदलने की बात नहीं कर सकता है, करता है तो वो भारतीय नहीं है, ऐसा मेरा दावा है। तो हम लोगों को ये बुनियादी ढांचे का सिद्धांत समझ लेना। क्या है ये बुनियादी ढांचे का सिद्धांत? बुनियादी ढांचे का सिद्धांत है, पहली बात, संविधान सर्वोपरि है, संविधान सर्वश्रेष्ठ है।
संविधान ने राष्ट्रपति का पद निर्माण किया, संविधान ने संसद निर्माण की, संविधान ने डेमोक्रेसी दी, संविधान ने प्रधानमंत्री का पद निर्माण किया, संविधान ने राज्यों की घटना की, संविधान ने मुख्यमंत्री बनाए। हर पद, हर चीज, सर्वोच्च न्यायालय, निर्वाचन आयोग, हर चीज यह संविधान की निर्मित है और इसीलिए संविधान सर्वोपरि है। संविधानिक पदों पर बैठे हुए प्रत्येक व्यक्ति ने, प्रत्येक पदासीन व्यक्ति ने यह मानकर चलना चाहिए कि संविधान के ऊपर कोई भी नहीं है। इसमें क्या आपत्ति हो सकती है? इसमें क्या आपत्ति है देवराय जी? इसमें क्या आपत्ति है रिजिजू जी? इसमें क्या आपत्ति है उपराष्ट्रपति महोदय कि संविधान सब, अरे संविधान है इसलिए आप उपराष्ट्रपति हो, संविधान है इसलिए आप मंत्री हो, संविधान है इसलिए आप प्रधानमंत्री हो, और संविधान है इसलिए देवराय जी आप उस पद पर आसीन हो। दूसरा, शासन का लोकतांत्रिक गणराज्यात्मक स्वरूप। क्या कहता है संविधान? हमारी शासन व्यवस्था लोकतांत्रिक गणराज्य की शासन व्यवस्था होगी। 300 लोग बैठे थे, बड़े जाने माने लोग थे, आज संसद में बैठे ऐसे लोग नहीं थे, सारे ही धुरंधर लोग थे, स्वतंत्रता संग्राम से आए हुए लोग थे, अपने भारत को जानने वाले लोग थे, अपने भारत को पहचानने वाले लोग थे। डॉक्टर बी आर आम्बेडकर जैसा संविधान वेत्ता वहां पर संविधान के निर्माण के काम में जुटा हुआ था। इन सारे लोगों ने मिलकर संविधान में लोकतांत्रिक गणराज्य की व्यवस्था लाई, इसलिए कि लोग सार्वभौम है, इसलिए कि जो भी सरकार बनेगी वो लोगों के प्रति उत्तरदायी सरकार बनेगी, इसलिए कि लोग सारे सत्ता के स्रोत है, इसलिए कि लोगों की सत्ता में भागीदारी आवश्यक है, इसलिए लोकशाही गणराज्य की व्यवस्था आई है। और इसी को आप नष्ट करना चाहते हो, उसकी जगह क्या लाना चाहते हो मोदी जी? उसकी जगह क्या लाना चाहते हो दुबराई जी? उसकी जगह कौन सी व्यवस्था लाना चाहते हो? लोकतांत्रिक गणराज्य नहीं चाहिए तो आपको क्या चाहिए? भारत विविध धर्मों का देश है, भारत विविध भाषाओं का देश है, भारत विविध संस्कृतियों का देश है। जब धर्म और संस्कृति में विविधता होती है और वहां यदि लोकशाही शासन प्रशासन, लोकतांत्रिक शासन प्रशासन की व्यवस्था लागू करनी होती है तो बिना धर्म निरपेक्षता के वह व्यवस्था लागू नहीं की जा सकती।
इसकी समझ संविधान निर्माताओं को थी, इसकी समझ संविधान सभा को थी और इसीलिए धर्म निरपेक्षता का सिद्धांत प्रस्तावित किया गया संविधान में और इसीलिए धर्म निरपेक्षता को बेसिक स्ट्रक्चर का सिद्धांत माना गया। जब तक धर्म निरपेक्षता का सिद्धांत संविधान में, तभी तक भारत की एकात्मता सुरक्षित है, अन्यथा धर्म के नाम पर भारत को टूटने की संभावना बनेगी। एक और महत्व की बात है, आप बात कर रहे हो भारत के शासन प्रशासन के तीन स्तंभ माने जाते हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। डेमोक्रेसी में यदि डेमोक्रेसी चाहिए तो विधायिका, न्यायपालिका, कार्यपालिका, इसमें से कोई भी किसी पर प्रभावी नहीं होगा, किसी का भी किसी पर नियंत्रण नहीं होगा। संविधान के दायरे में सारे ही स्वायत्त है, उसकी सीमाओं में सारे को अपने अपने अधिकारों के अधीन काम करना है और इनमें चेक्स एंड बैलेंसेस की बैलेंस की व्यवस्था है और इस व्यवस्था को संविधान में मूलभूत बेसिक बुनियादी ढांचे का अस्तित्व दिया है। न्यायालय का अपना कार्यक्षेत्र है, विधायिका का अपना कार्यक्षेत्र है, कार्यपालिका का अपना कार्यक्षेत्र है। विधायिका कानून बनाएगी, वो कानून संविधान के अनुसार है या नहीं वह न्यायपालिका देखेगी, उस कानून पर अमल करेगी कार्यपालिका। प्रत्येक का अपना अपना कार्यक्षेत्र है, इंटरडिपेंडेंट है, चेक्स एंड बैलेंसेस है, परंतु अपना यही नहीं चाहते। क्या चाहते हैं मोदी जी? मोदी जी चाहते हैं, मोदी जी की सरकार चाहती है, देवराय जी चाहते हैं कि विधायिका पर तो नियंत्रण हो ही। पार्लियामेंट चल रही है क्या? पार्लियामेंट में चर्चा नहीं होती, चल रही है पार्लियामेंट। मोदी जी आना नहीं चाहते, बैठना नहीं चाहते। पार्लियामेंट तो नॉमिनल है, क्योंकि पार्लियामेंट पर आज बहुमत होने के नाते मोदी जी आएंगे आएंगे, नहीं आएंगे नहीं आएंगे, बोलेंगे बोलेंगे, नहीं बोलेंगे, ये पार्लियामेंट नहीं होती। पार्लियामेंट तो कब्जे में आ गई है, पूरी कार्यपालिका उनके कब्जे में है, देवराय जी उनकी भाषा बोलते हैं, कोई बोल नहीं सकता। न्यायपालिका भी उनके कब्जे में आए, इसलिए वो चाहते हैं कि बेसिक स्ट्रक्चर को ही तोड़ दिया जाए। और फिर federal structure of the constitution, हमारा संविधान संघीय संविधान है, इसमें केंद्र में केंद्र सरकार है, राज्यों में राज्य सरकार है, राज्य सरकारें हैं, केंद्र की अपनी स्वायत्तता है, राज्यों की अपनी स्वायत्तता है, अपने अपने क्षेत्र में दोनों भी स्वायत्तता है और इनको संविधान जोड़ता है, संविधान में इनको जोड़ना है। और इसीलिए आज केंद्र और राज्य दोनों का अस्तित्व है। यह तोड़ना चाहते हैं। यदि संविधान निर्माताओं ने संसद को संविधान में संशोधन का अधिकार दिया, परंतु क्या यह कहा जा सकता है कि संविधान निर्माताओं ने संशोधन का अधिकार संसद को देकर संविधान ही उद्ध्वस्त करने का अधिकार दे दिया? सर्वोच्च न्यायालय एक निर्णय कहता है, क्या संविधान निर्माता इतने मूर्ख थे कि संशोधन का अधिकार संसद को देकर संविधान को ही उद्ध्वस्त करने का अधिकार दिया जाए, संविधान को ही नष्ट करने का अधिकार दिया जाए? नहीं। और इसीलिए बेसिक स्ट्रक्चर का सिद्धांत यह कहता है कि संविधान निर्माताओं ने संविधान में संशोधन का अधिकार देते समय ही संसद पर पाबंदी लगाई कि आप बेसिक स्ट्रक्चर में कोई भी संशोधन नहीं कर सकते। हम पूछना चाहते हैं मोदी जी से, हम पूछना चाहते हैं रिजिजू से, हम पूछना चाहते हैं उपराष्ट्रपति महोदय से, और हम पूछना चाहते हैं देवराज जी से, यदि यह संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर आप नष्ट करना चाहते हो तो फिर संविधान किस आधार पर निर्माण करना चाहते हो? क्या ब्लूप्रिंट है आपका? क्या प्लान है आपका? कुछ तो बताइए। जो है वो नष्ट करने की बात करते हैं, परंतु उसकी जगह पर क्या प्रस्तावित करने वाले हो उसकी बात आप नहीं करते। आज का सत्ता पक्ष जो बहुमत प्राप्त है, किसी समय में डॉक्टर बी आर अंबेडकर संविधान निर्माता संविधान सभा में कहते हैं कि भारत में संविधान सभा में जो मेजॉरिटी है वो कम्युनल मेजॉरिटी है, पॉलिटिकल मेजॉरिटी नहीं है। आने वाली संसद में भी शायद कम्युनल मेजॉरिटी होगी। कम्युनल मतलब धर्म के आधार पर मतों का ध्रुवीकरण कर कर, कर बहुमत में आई हुई सरकार को कम्युनल मेजॉरिटी सरकार कहते हैं, मेजॉरिटेरियन गवर्नमेंट कहते हैं। क्या यह सरकार पॉलिटिकल मेजॉरिटी है? ऐसे कम्युनल मेजॉरिटी को, ऐसे कम्युनल मेजॉरिटी को संविधान उद्ध्वस्त करने का अधिकार दिया जाना चाहिए, जरूरी है। डॉक्टर आम्बेडकर कहते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज बहुमत का पक्ष अल्पदृष्टि का होता है, सत्ता में उसका निस्वार्थ प्रस्तावित होता है, उसका अपना एजेंडा होता है, उसका अपने पूर्वाग्रह होते हैं, और इस सारे आधार पर संविधान के प्रति, लोगों के प्रति वह निष्पक्ष साथे निर्णय लेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि संसद में जो मेजॉरिटी है वह मेजॉरिटेरियन गवर्नमेंट है, एक कम्युनल मेजॉरिटी है, सांप्रदायिक मेजॉरिटी है, और ऐसी मेजॉरिटी को संविधान के उद्ध्वस्त करने का अधिकार दिया नहीं जाना चाहिए। आप बेसिक स्ट्रक्चर बदलना चाहते हो, बदले में क्या देना चाहते हो? बदले में क्या दोगे? कुछ तो बताओ जिसके आधार पर लोग सोच सके कि आप बदले में अधिक अच्छा देना चाहते हो। तो हम इतने मूर्ख तो है नहीं कि हम उसको नकारेंगे, परंतु क्या देना चाहते हो इसकी भी बात होनी चाहिए। एक और आक्षेप लिया गया है देवराज जी की ओर से कि वर्तमान संविधान में बहुत सारी बातें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से ली गई है। कुछ लोगों को लगता होगा कि यह नया आक्षेप है। संविधान सभा में भी यह आक्षेप लिया गया था। 1930 टू 32 राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की उपलब्धि थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भारत सरकार अधिनियम 1935, जिसको परतंत्र भारत का संविधान भी कहा गया था। डॉक्टर आम्बेडकर मानते हैं कि मैंने बहुत सारी बातें उस 1935 के एक्ट से ली है, मगर इसके बारे में मैं लज्जा का अनुभव नहीं करता हूं, क्योंकि मुझे जहां से भी अच्छी बातें मिलेगी वो मिलेगा। भारत में गए ढाई हजार साल से लोकतंत्र की परंपरा नहीं है। भारत के लोग लोकतंत्र से अपरिचित हैं, भारत के लोग संविधान से अपरिचित हैं, भारत के लोग संविधान की नैतिकता से अपरिचित हैं। संविधान की नैतिकता से अपरिचित होते हैं, इसीलिए संविधान के पद पर बैठे हुए भारत के प्रधानमंत्री सेंट्रल विस्टा के लोकार्पण के कार्यक्रम में वेद मंत्रों के साथ लोकार्पण करते हैं। इसीलिए भारत के संवैधानिक पद पर बैठे हुए प्रधानमंत्री राम मंदिर का भूमि पूजन करते हैं। इसीलिए संवैधानिक पद पर बैठे हुए भारत के प्रधानमंत्री कुंभ मेले में जाते हैं। इसीलिए वह और भी बहुत कुछ करते हैं, क्योंकि संवैधानिक नैतिकता हम जानते नहीं। जहाँ लोकतंत्र परिचित नहीं है, जहाँ संविधान परिचित नहीं है, जहाँ संवैधानिक नैतिकता परिचित नहीं है, वहां पर प्रशासन के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन के लिए कुछ प्रावधान संविधान में करना जरूरी होता है, अन्यथा लोकतांत्रिक शासन प्रशासन चलेगा कैसे। हमने अपने संविधान में जो लिया है वह प्रशासन से संबंधित प्रावधान है। यदि वर्तमान संसद को लगता है कि अब इस प्रकार के प्रावधानों की कोई आवश्यकता नहीं है, हम लोगों ने अभी शासन प्रशासन में लोकतांत्रिक व्यवस्था को स्वीकार कर लिया है, जानते हैं, हम संवैधानिक नैतिकता को मानते हैं, हम संविधान को मानते हैं, तो इस प्रकार के प्रावधानों की जरूरत नहीं है। तो यह बड़ी मामूली सी बात है, नई बात कही गई है, ऐसा लगता है यह नहीं है। शायद मैं अनुरोध करूंगा, अनुरोध करूंगा देवराज जी से कि वह 4 नवंबर 1948 का डॉक्टर बी आर अंबेडकर का संविधान सभा का भाषण पढ़े, जिन्होंने जब मसौदा की प्रस्तुति के समय किया था, उसमें बड़े विस्तार से उन्होंने जो भी लिया है 1935 के एक्ट से, उसका विवरण दिया। एक बड़ी ही गंभीर बात कही है इन्होंने। क्या कहते हैं? हम हम मुक्त अर्थव्यवस्था की बात कर रहे हैं। कौन कहते हैं? देवराय जी कहते हैं। फ्री मार्केट इकोनॉमी की बात कर रहे हैं। फ्री मार्केट इकोनॉमी का अर्थ होता है शहरीकरण। शहरीकरण। जब ध्यान से सुनिए, जब देवराय जी कहते हैं कि फ्री मार्केट इकोनॉमी, जब देवराय जी कहते हैं कि शहरीकरण की बात करते हैं, भारत को हम शहरों में परिवर्तित करना चाहते हैं, तो इसका मतलब ये बोलते हैं कि शहरीकरण जब कर रहे हैं तब संविधान में जो तिहत्तरवा और चौहत्तरवा संशोधन किया गया है उसकी जरूरत क्या है। इसका मतलब जब हम शहरीकरण कर रहे हैं तो पंचायत राज व्यवस्था की जरूरत क्या है। ध्यान से सुनिए, सारे ही पंचायत राज व्यवस्था में विश्वास करने वाले लोग देवराय जी कहते हैं कि जब भारत का शहरीकरण होगा, गांव मरते हैं तो मरने दो, गांव डूबते तो डूबने दो, बर्बाद होते हैं तो होने दो। जब हम शहरीकरण की बात करते हैं, केंद्रीकरण की बात करते हैं, सत्ता के केंद्रीकरण की बात करते हैं, फ्री मार्केट इकोनॉमी के नाम पर हम सत्ता के केंद्रीकरण की बात करते हैं, शहरीकरण की बात, गांव मरते हैं मरने दो, गांव उजड़ते हैं उजड़ने दो, क्या लेना देना है। तो फिर पंचायती राज व्यवस्था क्यों चाहिए? पंचायती राज व्यवस्था फिलहाल भारत में त्रिस्तरीय पॉलिटिकल सिस्टम है। केंद्र में केंद्र सरकार, राज्य में राज्य की सरकार और गांव में ग्राम पंचायत है। और इसीलिए चंद्रपुर जिले का लेखा मेंढा जैसा गांव कहता है केंद्र में हमारी निर्वाचित सरकार, मुंबई में हमारी निर्वाचित सरकार और गांव में हम सरकार। पंचायती राज व्यवस्था लोगों को हम सरकार है इसका एहसास कराती हैं और इसको डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पॉलिटिकल पावर कहते हैं। और देवराय जी पंचायत राज व्यवस्था को ही चैलेंज करते हैं, क्योंकि गांव मरते हैं, गांव बर्बाद होते हैं, गांव उद्ध्वस्त होते हैं तो उनको कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि मार्केट इकोनॉमी और सत्ता का केंद्रीकरण उनका लक्ष्य है। पंचायत राज व्यवस्था के मानने वाले लोग इसको कैसा देखेंगे? देखिए, मैं इसको नहीं मानता, मैं इसको मानना भी नहीं चाहता।
सवाल पूछा गया है कि न्यायाधीशों की नियुक्ति का, यह बड़ा गंभीर विषय है, इस पर चर्चाएँ चल रही है। एक तरफ सर्वोच्च न्यायालय इस बात पर अड़ा हुआ है कि कॉलेजियम सिस्टम से ही, मतलब सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश और सर्वोच्च न्यायालय के दो और हाई कोर्ट के दो मिलाकर हाई कोर्ट के जजेस का और सुप्रीम कोर्ट के जजेस की नियुक्ति के लिए सिफारिशें करेंगे। दूसरी तरफ संसद ने विधेयक पारित किया था जिसको हम कहते हैं कि न्यायिक अधिकरण व्यवस्था, न्यायालय के लिए सेंट्रल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन या अथॉरिटी जो कुछ भी हो, इस प्रकार की व्यवस्था का प्रावधान किया गया था। इस पर दोनों तरफ से आर्गुमेंट्स चल रहे हैं, इस विवाद में मैं नहीं जाऊंगा। राज्यपाल की भूमिका के संबंध में कहा गया है, राज्यपाल के पद का जितना अधिक दुरुपयोग बीजेपी के शासन में हुआ है उतना कभी भी किसी भी शासन में नहीं हुआ। महाराष्ट्र में कोश्यारी जी जो कर कर गए, सर्वोच्च न्यायालय कहता है कि राज्यपाल को शोभा नहीं देता, ऐसा व्यवहार कोश्यारी जी कर कर गए हैं। अभी तमिलनाडु में रवि राज्यपाल है, जो कर रहे हैं वो राज्यपाल के पद को शोभा नहीं देता। पश्चिम बंगाल कहने का मतलब भाजपा की सत्ता जहां नहीं है वहां राज्यपाल जो कर रहे हैं वो बड़ा ही दुखदाई बात है। ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में यदि राज्यपाल के पद पर प्रश्न चिन्ह उपस्थित किए जाते हैं, व्यवस्था को बदनाम कीजिए, व्यवस्था को नकारा बनाइए और फिर बोलिए कि व्यवस्था किसी काम की नहीं है, इस व्यवस्था को अलग कर देना चाहिए। तो इस प्रकार से राज्यपाल पद, यदि राज्यपाल पद जाता है तो केंद्र और राज्य में, केंद्र और राज्य में सेतु का काम कौन करेगा, लिंक का काम कौन करेगा, जोड़ने का काम कौन करेगा, इसकी कोई बात नहीं। हाँ, यदि राज्य की सरकारों को समाप्त कर कर सारे ही सत्ता का केंद्रीकरण करना है तो इस प्रकार की व्यवस्था की कोई जरूरत नहीं होगी। राज्यसभा के अस्तित्व पर भी बड़ा प्रश्न चिन्ह लगाया गया है। मोदी जी जब से सत्ता में आए हैं तब से राज्यसभा में उनका बहुमत कभी भी नहीं रहा है बीजेपी का। मोदी जी जो भी संवैधानिक परिवर्तन करना चाहते हैं, राज्यसभा उसमें बाधा उपस्थित होती है। आज की स्थिति देखते हुए आगे चलकर भी बीजेपी को राज्यसभा में बहुमत प्राप्ति की कोई भी संभावना नहीं है, लोकसभा में हो सकता है। और इसीलिए राज्यसभा में बहुमत नहीं होने की वजह से मोदी जी जो भी कानून बनाएंगे उसके ऊपर राज्यसभा का नियंत्रण रहेगा। मोदी जी यह नहीं चाहते। दिखता है उनको कि आगे चलकर राज्यसभा में भी बहुमत नहीं होगा, इसीलिए शायद मोदी जी यह सोच रहे हो कि राज्यसभा ही समाप्त की जाए। बड़े सोच समझकर राज्यसभा की व्यवस्था निर्माण की गई है। राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है, लोकसभा लोगों का प्रतिनिधित्व करती है, राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है। किसी भी राज्य के संबंध में कोई विधेयक जब आता है संसद में तो उस पर उस राज्य की भूमिका रखने के लिए राज्यसभा की भूमिका है। ऐसे चेक्स एंड बैलेंसेस की व्यवस्था नष्ट की जाए तो लोकसभा अनियंत्रित हो जाएगी, लोकसभा अनियंत्रित हो जाएगी। इसलिए इस प्रकार की बातें करना उचित नहीं है, इसको भी बारे में सोचना चाहिए। और एक बड़ी गंभीर बात देवराय जी कहते हैं, देवराय जी पूछते हैं उद्देशिका में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक, न्याय और समानता, यह शब्द है। कौन से शब्द है? मैं दोहराता हूं, ध्यान से सुनिए। समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक, न्याय, स्वतंत्रता और समानता, उनके लेख से ये शब्द मैंने लिए हैं मेरे अपने शब्द में। देवराय जी पूछते हैं इन शब्दों का क्या अर्थ है? क्या पूछते हैं देवराय जी, इन शब्दों का क्या अर्थ है? आज इनका औचित्य क्या है? मतलब देवराय जी उद्देशिका के औचित्य पर ही प्रश्न चिन्ह लगाते हैं। देवराय जी उद्देशिका के औचित्य पर ही प्रश्न चिन्ह लगाते हैं। संविधान निर्माताओं ने कहा है, संविधान निर्माता इसके संबंध में कहते हैं यह शब्द नहीं है, यह संविधान के बुनियादी सिद्धांत हैं। कौन से? समाजवाद यह सिद्धांत है, धर्मनिरपेक्षता यह सिद्धांत है, लोकतंत्र सिद्धांत है, न्याय सिद्धांत है, समानता स्वतंत्रता यह बुनियादी सिद्धांत है। भारत के निर्माण के आधार स्तंभ, इस आधार पर हमें भारत राष्ट्र का निर्माण करना है। किस आधार पर? समाजवाद। समाजवाद का मतलब सिंपल है, प्रत्येक व्यक्ति को प्रतिष्ठित आजीविका मतलब समाजवाद नहीं देनी चाहिए सरकार ने। धर्मनिरपेक्षता, धार्मिक विविधता नहीं चाहिए, लोकतंत्र नहीं चाहिए, सबको न्याय मिले ऐसी व्यवस्था नहीं चाहिए, सबको स्वतंत्रता मिले नहीं चाहिए, समानता नहीं चाहिए। और इसीलिए संविधान सभा में इस विषय पर विस्तार से चर्चा हुई और संविधान के उद्देशिका में इन शब्दों का, इन सिद्धांतों का इस्तेमाल किया गया। एक जजमेंट में सर्वोच्च न्यायालय कहता है, बड़ी जिस सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था को देवराय जी विरोध करते हैं उसी के उदाहरण मुझे देने पड़ते हैं, परंतु सर्वोच्च न्यायालय ने इन शब्दों के संबंध में बड़े विद्या विस्तार से बात की है और कहता है सर्वोच्च न्यायालय कि उद्देशिका ये सारे शब्द संविधान का प्राण तत्व है।
उद्देशिका में लिखा गया प्रत्येक शब्द संविधान निर्माताओं ने बड़े ही सोच समझकर विचार कर कर चुना हुआ है। बड़ा ही सोच समझकर विचार कर कर चुना हुआ है। इस शब्द का साधारण अर्थ नहीं है, इस शब्द का विशेष अर्थ है, प्रत्येक शब्द का विशेष अर्थ है और इनका जो क्रम है उस क्रम से ही, उस क्रम से ही क्रम भी उतना ही महत्वपूर्ण है। सर्वोच्च न्यायालय के संविधान के संबंध में निर्णय पढ़िए, हर एक शब्द पर कई कई परिच्छेद लिखे गए हैं, उनका अर्थ स्पष्ट करने के लिए समानता, अवसर की समानता, न्याय, ये सारे शब्द बड़े महत्वपूर्ण हैं। बड़े दुख की बात है कि इन शब्दों का अर्थ पूछते हैं। यदि इन शब्दों का अर्थ नहीं जानते महोदय, तो आपका वहाँ बैठना काय के लिए है? यदि आपको समाजवाद का शब्द का, समाजवाद शब्द संविधान में क्यों नहीं रखा गया? यदि आप, हाँ, आप क्यों इसके बारे में सोचोगे, क्योंकि आप तो फ्री इकोनॉमी की बात कर रहे हो ना, आप तो अदानी अंबानी की बात कर रहे हो ना, आम आदमी की आजीविका की बात करने वाला उसका अर्थ समझेगा ना। आप समझकर भी नहीं समझना चाहते, स्वाभाविक है, क्योंकि आप अदानी अंबानी के पक्षधर हो। संविधान अदानी अंबानी पर अन्याय न करते हुए उनको अपने बिजनेस का विस्तार करने की, न्याय मार्ग से विस्तार करने की पूरी अनुमति देते हुए गरीबों के लिए, वंचितों के लिए प्रतिष्ठित आजीविका की बात करता है, इसीलिए उनके लिए ये सारे शब्द हैं। दो हज़ार उन्नीस सौ पचास से लेकर तो 2023 तक न्यायालय, संसद और सारे ही अन्य मंचों पर उद्देशिका पर विचार हुआ है। सारे ही यह मानते हैं कि उद्देशिका यह भारत के संविधान का मान बिंदु है। उद्देशिका यह सर्वोच्च, शायद आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, इस उद्देशिका को थोड़ा सा परिवर्तन कर कर जैसे के वैसे दक्षिण अफ्रीका के संविधान में रखा गया है। यह उद्देशिका आम आदमी की बात करती है, यह उद्देशिका परिवर्तन की बात करती है और इसीलिए इसको संविधान में रखा गया है। इसके बदले में बार-बार सवाल आता है कि इसके बदले में आप क्या देने जा रहे हो। फ्री मार्केट इकोनॉमी की बात करते हो, आर्थिक सुधारों की बात करते हो, यह सारी बातें सही बातें हैं, हम मानते हैं, आप लाइए, परंतु साथ-साथ आम आदमी की भी बात करने के लिए, परिवर्तन की बात करने के लिए हम यह बात कर रहे हैं। अंत में एक और बड़ी ही महत्वपूर्ण बात देवराय जी कहते हैं और वो सवाल उठाते हैं। देवराय जी इकोनॉमिस्ट है, फ्री मार्केट इकोनॉमी की वकालत करते हैं। Modi ji free market economy चाहते हैं, Nirmala Sitharaman ji free market economy चाहते हैं, अदानी अंबानी की संपत्ति बढ़े यह चाहते हैं और उसी उसी समय 80 करोड़ लोग यदि मुफ्त के अनाज पर जिंदा रहते हैं बिना आजीविका के, तो इनका उन्हें कोई भी खेद नहीं है। ऐसी स्थिति में देवराय जी एक सवाल पूछते हैं, बड़ा ही महत्वपूर्ण सवाल, कि यदि हम फ्री मार्केट इकोनॉमी चाहते हैं तो संविधान में डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स, निदेशक सिद्धांतों की क्या आवश्यकता है। देवराय जी, मेरा आपसे अनुरोध है कि निदेशक सिद्धांत क्यों रखे गए हैं, इसके संबंध में आप फिर से 4 नवंबर 1948 का माननीय डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी का यह सवाल उनको भी पूछा गया था। बी आर अंबेडकर जी का संविधान सभा में मसौदा प्रस्तुति के समय का भाषण पढ़िए। निदेशक सिद्धांत भारत कल्याणकारी राज्य है, इसकी घोषणा करता है। निदेशक सिद्धांत प्रत्येक व्यक्ति को प्रतिष्ठित प्राप्त आजीविका प्राप्त हो, इसकी घोषणा करता है। निदेशक सिद्धांत कल्याणकारी राज्य की स्थापना और प्रत्येक व्यक्ति को सम्मानित प्रतिष्ठित आजीविका प्राप्त हो, इसकी घोषणा करते समय यह राज्य का दायित्व है, ऐसी भी घोषणा करते हैं। क्या ये नहीं होना चाहिए? क्या कल्याणकारी राज्य प्रस्तावित नहीं, वेलफेयर स्टेट नहीं होना चाहिए? प्रत्येक व्यक्ति को सम्मानित आजीविका नहीं मिलनी चाहिए? जब इस प्रकार का सवाल डॉक्टर आम्बेडकर को पूछा गया था तो उसके संबंध में डॉक्टर आम्बेडकर कहते हैं कहते हैं सत्ता में कौन सा पक्ष आए यह हम नहीं कहेंगे। संविधान संविधान इसमें कोई बाधा उपस्थित नहीं करे, कोई भी पक्ष सत्ता में आ सकता है। लोकतंत्र में यह लोगों को सोचने की बात है, परंतु सत्ता में कोई भी पक्ष आए वह पक्ष लोगों के कल्याण की बात सोचेगा, वह पक्ष आजीविका की बात सोचेगा, वह पक्ष न्याय की बात सोचेगा। और इसीलिए इस सोच के लिए, इस बंधन के लिए, इस प्रतिबद्धता के लिए, किसकी प्रतिबद्धता? राज्य के लोगों के कल्याण के प्रति, राज्य के प्रतिष्ठित लोगों के लिए प्रतिष्ठित आजीविका के प्रति प्रतिबद्धता के लिए संविधान में डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स रखे हुए हैं। पूछा गया सवाल, हम लोगों के संबंध में कि इसको तो कानून से लागू नहीं किया जा सकता, फिर इसको क्यों रखा है? डॉक्टर आम्बेडकर कहते हैं कि भारत के लोग सार्वभौम हैं। जब मोदी जी, जब मोदी जी वाराणसी में 2024 में जब वोट मांगने जाएँगे और किसी वोटर ने पूछा कि मोदी जी संविधान में डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स है, आपने पढ़ा है? मोदी जी और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ये कहते हैं कि मुझे मुफ्त में अनाज नहीं चाहिए, मुझे प्रतिष्ठित आजीविका चाहिए। ये लिखा है, आपने पढ़ा है? यदि पढ़ा है तो मुझे मुफ्त अनाज नहीं, प्रतिष्ठित आजीविका मिले, इसके लिए आपने क्या किया? यदि कुछ किया हो तो मुझे मत मांगिए, यदि नहीं किया हो तो मुझे मत मत मांगिए, मैं आपको वोट नहीं दूँगा। यह है डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स का महत्व। पूछेगा आम आदमी अपने प्रतिनिधि से कि मेरे लिए आपने क्या किया? कल्याणकारी राज्य, क्या आज का राज्य कल्याणकारी राज्य है? मार्केट इकोनॉमी है, ठीक है, कल्याणकारी राज्य है, सबको आजीविका प्राप्त है, होती तो मुफ्त में अनाज क्यों देना पड़ता? तो इसलिए डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स का इस प्रकार से महत्व है जनप्रतिनिधि को सवाल पूछने का। बात यह है कि हम जनप्रतिनिधि को सवाल नहीं पूछते। मुझे मालूम है कि आम आदमी नरेंद्र मोदी जी तक पहुँच ही नहीं पाएगा, मन की बात से पहुँच सकता है, मन की बात से पहुँच सकता है, परंतु कभी-कभी ऐसा लगता है मन की बात में सवाल पूछने वाले भी अपनी मन की बात, क्योंकि मन की बात तो मोदी के मन की बात होती है ना, लोगों के मन की बात कहाँ होती है। कभी-कभी सवाल पूछने का मौका मिलता है तो जो मौका देते हैं वो ऐसे ही लोगों को भी चुनते हैं कि जो मोदी को अस्वस्थ करे, ऐसा सवाल नहीं पूछना चाहिए। परंतु हमारा संविधान, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स, लोकतंत्र यह कहता है कि अपने प्रतिनिधि को भी सवाल पूछने चाहिए। देवराय जी को तो इस प्रकार का सवाल पूछने की जरूरत नहीं, क्योंकि वो भद्रलोक है, वो भद्रलोक है, वह कुलीन है, वह कुलीन है, आम आदमी थोड़े ही है। आम आदमी के लिए आजीविका का सवाल है, आम आदमी के लिए कल्याण का सवाल है, वेलफेयर का सवाल है, जिंदा रहने का सवाल है, शिक्षा का सवाल है, शिक्षा का सवाल है, स्वास्थ्य का सवाल है, रोजी रोटी का सवाल है, निवास का, आजीविका का सवाल है। ये सारे सवाल आम आदमी के लिए, और ये सारे सवालों के जवाब, सारे सवालों के लिए कौन सी कौन सी बात कही मैंने?
आजीविका। कौन सी बात कही मैंने? भूख, निवास, स्वास्थ्य, शिक्षा, बिजली, पानी, यह सारी सुविधाएँ देने की ज़िम्मेदारी, दायित्व डायरेक्टिव प्रिंसिपल सरकार पर निश्चित करते हैं, राज्य पर निश्चित करते हैं। और यही बात मोदी सरकार को नहीं चाहिए। कोई भी संविधान के माध्यम से कोई भी उनकर कोई भी दायित्व आरोपित करे, यह बात वो नहीं चाहते। और इसीलिए भद्रलोक भद्रलोक देव देबराय जैसे लोग इस प्रकार के, इस प्रकार की व्यवस्था का, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स का विरोध करते हैं और सवाल पूछते हैं कि यह बात क्यों चाहिए। मैंने उद्देशिका में मूल्यों की बात कही थी। उद्देशिका में जब मूल्यों की बात कही थी, मैं समाजवाद, धर्मनिरपेक्षता, लोकतंत्र, न्याय, स्वतंत्रता, समानता की बात मैं कर रहा था। देवराय जी क्या चाहते हैं मालूम नहीं, मोदी जी क्या चाहते हैं मालूम नहीं। क्या इन मूल्यों की जरूरत नहीं है ऐसा सोचते हैं? इसकी जगह क्या देना चाहते हैं ऐसा सोचते हैं? उनके संविधान में कौन से मूल्य हैं यह सोचते हैं? यदि नहीं सोचते हैं तो सोचना चाहिए और क्या देंगे इसकी बात करनी चाहिए। ये जो सारी बातें हैं, फ्री मार्केट इकोनॉमी, ये वो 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 सारी बातें, यह आधा सच है, हाफ ट्रूथ है या पोस्ट ट्रूथ कहते हैं, हाफ ट्रूथ है। सही बात क्या है? फ्री मार्केट इकोनॉमी यदि एजेंडा है देबराय जी का, मोदी जी का, यह यदि एजेंडा है तो उसके लिए संविधान में किसी भी प्रकार की बाधा उपस्थित नहीं की है। 2014 से तो वही एजेंडा लागू किया है। संविधान ने कहाँ बाधा उपस्थित की? अदानी की संपत्ति पर न्यायालय ने कहाँ कोई आपत्ति दर्ज की? कुछ भी नहीं किया। सही एजेंडा ये है कि हिंदू राष्ट्र की स्थापना, सही एजेंडा यह है भारत राष्ट्र की जगह पर हिंदू राष्ट्र की प्रस्तावना, और हिंदू राष्ट्र की प्रस्तावना यह आरएसएस का एजेंडा है। आरएसएस का है इसलिए बीजेपी का है, बीजेपी का है इसलिए मोदी जी का है, और मोदी जी का है इसलिए देबराय जी का भी एजेंडा है हिंदू राष्ट्र की स्थापना। और हिंदू राष्ट्र की स्थापना में सबसे बड़ी बाधा, सबसे बड़ी बाधा भारत का संविधान है। सबसे बड़ी बाधा संविधान के धर्मनिरपेक्ष मूल्य है। सबसे बड़ी बाधा लोकतंत्र है, लोगों को सार्वभौमत्व और इसीलिए लोगों को सत्ता प्रदान करने वाले मूल्य यह सबसे बड़ी, जब तक संविधान अस्तित्व में रहेगा तब तक आरएसएस, मोदी जी भाजपा और देवराय जी का सपना पूरा नहीं होता। इसलिए फिर एक पर्दे की आड़ लेकर देवराय जी मार्केट इकोनॉमी के नाम पर संविधान परिवर्तन की बात करते हैं। हम लोग संविधान को जानते हैं। क्या जानते हैं? हम लोग, हम भारत के लोग, भारत का एक सार्वभौम समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य गढ़ने का और उसके सारे नागरिकों को, जो भी बातें हैं पढ़ूँगा नहीं। आज दिनांक 26 नवंबर उन्नीस को इस संविधान सभा में हम भारत के लोग इस संविधान को अंगीकृत करते हैं, अधिनियमित करते हैं और स्वयं को समर्पित करते हैं। यह संविधान भारत के लोगों ने निर्माण किया हुआ संविधान है। यह संविधान भारत के लोगों ने अंगीकृत किया हुआ संविधान है। यह संविधान भारत के लोगों ने अधिनियमित किया संविधान है। यह संविधान भारत के लोगों ने अपने आप को समर्पित किया हुआ संविधान है। ऐसे स्थिति में यदि इस संविधान को सुरक्षित रखना है तो यह भारत के लोगों की ज़िम्मेदारी है। मोदी जी, जब तक भारत का प्रत्येक भारतीय संविधान के प्रति निष्ठा रखता है, एक भी भारतीय जब तक भारत में है संविधान के प्रति निष्ठा रखने वाला, तब तक कोई भी भारत के संविधान को निरस्त करने की और नया संविधान लाने की बात कर नहीं सकता, सोच भी नहीं सकता। सोचिए भी मत, सोचिए भी मत। सोचने से ही आपका अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। सोच तो आप तब से रहे हो मोदी जी, कब से? 1949 से सोच रहे हो, जब संविधान बनना ही नहीं चाहिए, ऐसा आपने संविधान सभा में व्यत्यय निर्माण करने का प्रयास किया था 4 जनवरी उन्नीस सौ उनपचास को, वह साक्षी है संविधान सभा उसकी। तो सोच तो आप तभी से रहे हो, मगर इस प्रकार की बातें मत सोचिए, क्योंकि यह लोगों द्वारा, अंबेडकर द्वारा निर्मित नहीं है, संविधान सभा द्वारा निर्मित नहीं है। अंबेडकर को लोगों ने कहा था, संविधान सभा को लोगों ने कहा था कि आप हमारे लिए संविधान निर्माण कीजिए, यह हमारा संविधान है और हम इसके संरक्षक। जब तक भारत के लोग संविधान के संरक्षक हैं, तब तक कितना भी बहुमत प्राप्त हो, आप संविधान को बदल नहीं सकते, बदलने का प्रयास भी मत कीजिए। अंत में 4 नवंबर 1948 के भाषण के अंतिम वाक्य जो डॉक्टर बी आर आम्बेडकर ने संविधान सभा में कहे थे, उनके साथ मैं अपनी बात समाप्त करना चाहूँगा। डॉक्टर आम्बेडकर कहते हैं, अंग्रेजी में है, सुन लीजिए, I feel that It is it is मतलब constitution is workable it is flexible it is strong enough to hold the country together both in peace time and war time. क्या कहते हैं? हमारा संविधान जो भारत के लोगों ने बनाया है, भारत के लोगों की आज्ञा से हम लोगों ने बनाया है, यह कृति प्रवण है, यह कार्य प्रवण है, यह कार्यक्षम है, यह इतना लचीला है कि आवश्यकता के अनुसार, समय के अनुसार परिवर्तन किया जाता है। इतना मजबूत भी है कि युद्ध का समय हो या शांति का समय हो, देश को एकात्म एक संग रखने के लिए सक्षम है। यह ऐसा संविधान है। यदि आगे बोलते हैं, indeed if I may say so, if things go wrong under the new constitution, the reason will not be that we had a bad constitution. यदि इस संविधान को कार्यान्वित करते समय यदि कुछ गलत हो जाता है, कुछ गलतियां होती है, कुछ अवांछित हो जाता है, तो ये मत कहिए कि संविधान गलत है, ये मत कहिए कि संविधान बुरा है, ये मत कहिए कि संविधान अभी कोई उपयोग का नहीं है। क्या कहना पड़ेगा? What we will have to say is man is vile. जिन लोगों पर मोदी जी सुन लीजिए, देवराय जी सुन लीजिए, सारा मंत्रिमंडल सुन ले कि बाबा साहब अंबेडकर कहते हैं संविधान के निर्माता, यदि यदि आप देश का विकास नहीं कर पाए, यदि आप आम आदमी की स्वतंत्रता बरकरार नहीं रख पाए, यदि आप समाज में समानता प्रस्तापित नहीं कर पाए, यदि आप सबको न्याय नहीं दे पाए, यदि आप धर्मनिरपेक्ष शासन नहीं चला पा रहे हैं, यदि आप सबको आजीविका की गारंटी नहीं दे पा रहे हैं, तो आप अक्षम हैं, आप अकार्यक्षम हैं, आप संविधान को लागू करने के लिए लायक नहीं है। डॉक्टर आम्बेडकर शब्द प्रयोग करते हैं, man is vile, man is vile. जिसके हाथ में जिसके हाथ में माचिस दे दी है लोगों के घर में उजाला करने के लिए, उन्होंने लोगों का घर ही जला दिया। माचिस का क्या दोष? मेरी बात सुनना समझ रहे हैं आप? माचिस दी मोमबत्ती जलाने के लिए, दिया जलाने के लिए, लाइट लगाने के लिए, आपने घर ही जला दिया, माचिस का क्या दोष है? संविधान दिया न्याय के लिए, प्राप्ति के लिए, संविधान दिया समाजवाद की प्राप्ति के लिए, संविधान दिया समानता के लिए, संविधान दिया स्वतंत्रता के लिए, प्रतिष्ठित आजीविका के। आपने दिया कुछ भी नहीं, भीख का कटोरा हाथ में थमा दिया लोगों के, और फिर कहते हैं कि संविधान हमें समाज में वांछित परिवर्तन नहीं लाने देता, इसलिए संविधान गलत है। संविधान गलत नहीं है, संविधान को कार्यान्वित करने वालों के लोगों की नीयत गलत है।
और ऐसे गलत नियत के लोग जो संविधान को बदलना चाहते हैं, संविधान नष्ट करना चाहते हैं, नया संविधान लाना चाहते हैं, उनको मैं आह्वान करता हूं लोगों को कि सावधान हो जाइए, 2024 आ रहा है। जो संविधान बदलना चाहते हैं उन्हीं को सत्ता से बेदखल करने का समय आ गया है। हम भारत के लोग संविधान बदलने वाले लोगों को ही बदल देंगे, उन्हें ही सत्ता से बेदखल करेंगे। मोदी जी को हम आह्वान करते हैं, आह्वान करते हैं, चुनौती देते हैं कि संविधान बदलने की बात कर कर चुनाव लड़कर बताइए आपका क्या हश्र होगा, हम भी देखेंगे। लोगों को आह्वान है कि हमारा संविधान है, हमारे पूर्वजों ने निर्माण किया हुआ संविधान है, डॉक्टर अंबेडकर ने निर्माण किया हुआ संविधान है, हमने इसको अंगीकृत किया है, इसको सुरक्षित रखना, कार्यान्वित रखना आपकी जिम्मेदारी है। और एक ही रास्ता है कि जो संविधान बदलने की बात करता है उसको 2024 में हम किसी भी परिस्थिति में उसको चुनकर नहीं आने देना चाहेंगे। देवराय जी के मुख से यदि मोदी जी बोलते हैं तो हम मोदी जी का भी विरोध करेंगे, उनको भी चुनकर नहीं देना चाहिए, नहीं आने देना चाहेंगे।